नमस्कार। जब भी हमें किसी चीज के बारे में जानना होता है तो हम Google का सहारा लेते हैं। हमारे मन में कोई सवाल हो, कोई पजल हो, मैथ्स, इंग्लिश, किसी राइटर के बारे में, किसी के भी बारे में कुछ भी डिटेल्स चाहिए हो तो हम रुख करते हैं Google का। आसपास कोई ऐसा शख्स हो जो हर सब्जेक्ट की अच्छी जानकारी रखता हो तो कई बार उसकी तुलना भी Google से कर दी जाती है। Google की सभी बातें 100% करेक्ट हो ऐसा तो नहीं होता, लेकिन हाँ, एक्यूरेसी के मामले में Google को काफी हद तक सही माना जाता है। हालांकि सबको जवाब देने वाले Google की एक नहीं, दो नहीं, 10 नहीं, बल्कि पूरी 250 गलतियां एक लड़के ने ढूंढ डाली। जी हां, सही सुना आपने। Indore के रहने वाले Aman Pandey ने यह कारनामा कर दिखाया। Google की खामियां ढूंढने वाले Aman Pandey को 65 करोड़ रुपए का इनाम दिया गया है। Aman को Google ने बग की रिपोर्ट के लिए पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा इनाम की रकम दी है। Aman Indore में बग्स मिरर नाम की एक कंपनी चलाते हैं। खुद Google ने भी अपनी एक रिपोर्ट में Aman का जिक्र किया है। Google ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि बग्स मिरर टीम के Aman Pandey बीते साल उनके टॉप शोधकर्ता रहे हैं। Google की खामियां निकालने वाले Aman के बारे में आपको Google पर ही बहुत सारी जानकारियां मिल जाएंगी। बता दें, Aman ने भोपाल NIT से बीटेक किया। साल 2021 में अपनी कंपनी को उन्होंने रजिस्टर कराया था। Aman Pandey की company Bugs Mirror Google, Apple और अन्य कंपनियों को उनके सिक्योरिटी सिस्टम को और ज्यादा मजबूत बनाने में मदद करती है। Aman Jharkhand के रहने वाले हैं मूल रूप से। Aman की कंपनी में मैनेजमेंट टीम में सिर्फ 4 लोग हैं और बाकी सारे इंटर्न्स काम करते हैं। स्टार्टअप के तौर पर उन्होंने अपनी कंपनी की शुरुआत पिछले साल ही की है। Google की तरफ से भी Aman और उनकी कंपनी को लेकर बयान सामने आया है, जिसमें कहा गया उन्होंने पिछले साल 232 बग रिपोर्ट किए। उन्होंने 2019 में पहली बार अपनी रिपोर्ट दी थी और तब से अब तक वो एंड्रॉयड वल्नरेबिलिटी रिवॉर्ड प्रोग्राम के लिए 280 से ज्यादा वल्नरेबिलिटी के बारे में रिपोर्ट कर चुके हैं। ये हमारे कार्यक्रम को सफल बनाने में महत्वपूर्ण साबित हुआ है। आपको बताते चले कि Aman की कंपनी एल्गोरिदम के साथ एम्बेडेड अनुप्रयोगों को स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित करने में मदद करती है और इसी दौरान ये खामियां निकलकर सामने कई बार आ जाती हैं। ये कंपनी बड़ी कंपनियों को उनकी सुरक्षा खामियों के बारे में बताती है। Aman एक बेहद मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं। उनके पिता Stationary की दुकान चलाते हैं। वाकई Aman ने न सिर्फ एक मिसाल कायम की है बल्कि ये कारनामा कर पूरे भारत का नाम रोशन कर दिया है। Aman Pandey के दिमाग और मेहनत की हर कोई तारीफ कर रहा है। आपका इस खबर पर क्या कहना है? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें।